कर्क राशि वालों का आज का राशिफल यानी कि 3 अप्रैल 2020 का राशिफल। तो जय सिया राम दोस्तों, आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे विस्तार से आपके आज के दिन के बारे में। लेकिन सबसे पहले हम जानेंगे 3 मार्च के पंचांग के बारे में। आज तिथि है दसवीं, नक्षत्र है पुष्य, पक्ष है शुक्ल पक्ष और दिन है शुक्रवार। आज के दिन सूर्योदय हो रहा है छः बज के आठ मिनट में, सूर्यास्त है छः बज के चालीस मिनट में, चंद्रोदय है एक बज के अट्ठाईस मिनट पीएम में और चंद्रास्त है अगले दिन तीन बज के बत्तीस मिनट एएम में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे बत्तीस मिनट दो सेकंड का। महीना है चैत्र। आज आपके लिए शुभ समय है ग्यारह बज के उनसठ मिनट से बारह बज के उनचास मिनट तक। अशुभ काल शुरू होता है सुबह के आठ बज के अड़तीस मिनट से नौ बज के उनतीस मिनट तक और दोबारा है बारह बज के उनचास मिनट से एक बज के उनचालीस मिनट तक। राहु काल शुरू होता है दस बज के पचास मिनट से बारह बज के चौबीस मिनट तक और दिशा शूल है पश्चिम दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। अब जानेंगे आपके आज के दिन के बारे में, लेकिन सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिख दें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके मन में कहीं कोई शंका हो, कहीं कोई प्रश्न हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp number दिया गया है, उस नंबर पे व्हाट्सएप करके आप मेरे से बात कर सकते हो। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पूरे विस्तार से।
तो दोस्तों, सबसे पहला है आपका स्वास्थ्य। स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आज के दिन आपको अपने रहन सहन का, अपने खान पान का पूरा ध्यान देना होगा। जिस वस्तु से आपको एलर्जी हो उस वस्तु को आज के दिन आप टच भी ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। वैसे अगर आपके धन संपत्ति की ओर देखा जाए तो पैसों के लिहाज से भी आपका समय सामान्य है, लेकिन आपको पैसों की दिक्कत नहीं आएगी। आपके पास पैसे रहेंगे, जिस पैसे से अपना जीवन यापन आप कर पाओगे।
वैसे अगर आपके पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो आपका पारिवारिक जीवन बहुत ही ज़्यादा बेहतर और शानदार रहने वाला है। अगर आपके घर परिवार में किसी व्यक्ति के साथ आपका नोक झोंक हो जाए तो उस व्यक्ति को आप समझाएं और अपने पारिवारिक जीवन को बेहतर करने का प्रयास करें। इसके बाद है आपका कामकाज। दोस्तों, कामकाज के लिहाज से आपका समय सामान्य रहने वाला है। आज के दिन से अगर आप नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो ऐसी गलती आप न करें, क्योंकि नए काम को शुरू करने के लिहाज से आज का दिन आपके पक्ष में नहीं है। इसके बाद है आपका प्रेम संबंध है, तो प्रेम संबंध के लिहाज से आपका समय काफ़ी ज़्यादा बेहतर और शानदार रहने वाला है। तो दोस्तों, आज आपके लिए भाग्यशाली अंक है सात और शुभ रंग है आपके लिए क्रीम और सफ़ेद। और अब जानते हैं आपके आज के दिन के उपाय के बारे में। उपाय ये है कि आज के दिन आप रोगियों की सेवा करें, सहायता करें। इस उपाय को अगर आप सही तरीके से फॉलो करते हो तो आपका समय शानदार हो जाएगा और कहीं कोई समस्या नहीं आएगी। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। धन्यवाद।